दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जो polytechnic semester exam 2021 में होने वाला था, वह कोरोना संक्रमण के चलते बहुत ही विलंब से हो रहा है। लेकिन इसके बीच में आपको एक न्यूज़ निकल कर आई थी कि जो आपका एग्ज़ाम होगा, वह एग्ज़ाम आपका 22 जुलाई से होने वाला है। ठीक, अभी तक आपको यही पता था कि जो आपका एग्ज़ाम है वह 22 जुलाई से होगा और कौन से सेमेस्टर के होगा। आप जानते हैं कि उसमें देख रहे हैं आप कि दूसरा सेमेस्टर, यहाँ आप देख रहे हैं दूसरा सेमेस्टर, चौथा और छठे सेमेस्टर का एग्ज़ाम जो है वह 22 जुलाई से होने वाला था। आप बहुत अच्छी तरह से देख रहे हैं। लेकिन अभी-अभी एक ऑफिशियल नोटिस निकल कर आ रही है कि अब आपका एग्ज़ाम जो है 22 जुलाई से नहीं होगा, अब आपके प्रमोट होने का पूरी पूरी चांस बन रही है। तो चलिए इस पे पूरी अपडेट आप जानने के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल के संग। हम आपको सबसे पहले सबसे ऑथेंटिक न्यूज़ देने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। तो चलिए हम अपने न्यूज़ को शुरू करते हैं। आगे आप यहाँ देख रहे हैं कि polytechnic semester परीक्षाएँ अगले आदेश तक स्थगित। बहुत अच्छी तरह से आप यहाँ देख रहे हैं कि पॉलिटेक्निक की सेमेस्टर परीक्षाएँ अगले आदेश तक स्थगित की गई हैं। 21 से प्रयोगात्मक परीक्षा कराने का आदेश दे दिया है शासन ने। ठीक, जो आपकी पॉलिटेक्निक की सेमेस्टर परीक्षाएँ थी वह अगले आदेश में सब कब तक स्थगित हैं ये आने वाला वक्त बताएगा। और जो आपकी प्रयोगात्मक परीक्षाएँ थी वह 21 अगस्त से मीन्स आज से प्रारंभ हो जाएँगी। ठीक, तो चलिए इस पे और भी अपडेट क्या है आप आगे देख रहे हैं कि प्राविधिक शिक्षा परिषद ने पॉलिटेक्निक की सेमेस्टर परीक्षाओं को अगले आदेश तक स्थगित कर दिया है। ये परीक्षाएँ 22 जुलाई से शुरू होनी थी। अब प्राविधिक शिक्षा विभाग ने कॉलेजों को 21 जुलाई से ऑनलाइन प्रयोगात्मक परीक्षा कराने का आदेश दिया है। गौरतलब है कि पॉलिटेक्निक के दूसरे, चौथे व छठे सेमेस्टर की परीक्षाएँ 22 जुलाई से तीन पालियों में ऑनलाइन होनी थी। जो आपका 22 जुलाई से परीक्षाएँ होनी थी वह दूसरा सेमेस्टर, चौथा सेमेस्टर और छठा सेमेस्टर को तीन पालियों में परीक्षा ऑनलाइन होने थी, मगर विभाग ने कोरोना संक्रमण के मद्देनज़र इसके लिए कोई तैयारी नहीं की, न मॉक टेस्ट कराया और न ही प्रक्रिया को लेकर कॉलेज व विद्यार्थियों को दिशा निर्देश जारी किया गया। आखिर आखिर मंगलवार को विभाग ने मंगलवार को विभाग ने सभी कॉलेजों को अगले आदेश तक परीक्षा स्थगित करने का पत्र जारी कर दिया। अब कॉलेजों को प्रयोगात्मक परीक्षा कराने का आदेश दिया है। विभागीय सचिव सुनील सोनकर ने सभी कॉलेजों को 21 से 30 अगस्त तक प्रयोगात्मक परीक्षा कराने का आदेश दिया है। राजकीय व सहायता प्राप्त कॉलेजों को अपने स्तर से ही परीक्षा करानी है, जबकि निजी कॉलेजों को नोडल अधिकारी की देखरेख में परीक्षा करानी होगी। राजकीय polytechnic संस्थानों के प्रधानाध्यापचार्यों को नोडल अधिकारी बनाया गया है। अब आगे यहाँ एक खबर और आप देख रहे हैं कि 22 से होनी थी 22 से होनी थी परीक्षाएँ, पर विभाग ने नहीं की कोई तैयारी। यह इसकी लापरवाही सिर्फ विभाग की है, अन्यथा आपकी परीक्षाएँ 22 जुलाई से होनी तय थी। फिर भी आगे आप एक न्यूज़ और देखेंगे कि प्रैक्टिकल के नाम पर सिर्फ होगा वाइबा, आपका प्रैक्टिकल नहीं होगा, अब सिर्फ आपका वाइबा कराया जाएगा। क्यों? क्योंकि कोरोना का संक्रमण आप जानते हैं, कोरोना की वजह से प्रयोग प्रयोगात्मक परीक्षा में प्रैक्टिकल कराने के नाम पर केवल वाइबा ही होगा। ऐसे में विद्यार्थी कहीं से भी ऑनलाइन परीक्षा दे सकेंगे। जो भी आपका वाइबा होगा वह भी वाइबा आपका ऑनलाइन माध्यम से ही कराया जाएगा। आप कहीं से भी वाइबा दे सकते हैं, आप कहीं भी किसी भी स्थान पर रहें। ठीक। polytechnic के प्रिंसिपल ही वेट polytechnic के प्रिंसिपल डॉक्टर यूसी वाजपेयी ने बताया कि पहली बार हो रही प्रयोगात्मक परीक्षा के लिए कई बदलाव किए गए हैं। जो शिक्षक जिस विषय को पढ़ाते हैं उनसे उस विषय के छात्रों की प्रयोगात्मक परीक्षा नहीं ली जाएगी। ठीक, शिक्षक अपने विषय के इतर दूसरे विषय के छात्रों की परीक्षा लेंगे, जबकि विषय विशेषज्ञ शिक्षक इंटरनल कार्य करेंगे। इससे परीक्षा में पारदर्शिता आएगी। जब ऑफिशियल परीक्षा होती है, सॉरी ऑफलाइन परीक्षा होती है तो उसमें एक्सटर्नल और इंटरनल की व्यवस्था होती है। तो दोस्तों, आप फिर से हम एक मोटे तौर पर आपको बताना चाहेंगे कि जो आपकी polytechnic परीक्षाएं थी वह शासन ने अपने अगले आदेश तक स्थगित कर दिया गया है, लेकिन अब यह डेट तय नहीं है कि आपका एग्ज़ाम कब होगा। इसलिए जहां तक पूरी पूरी संभावनाएं आपके लिए बन रही हैं कि आपके प्रमोट होने के पूरे पूरे चांसेस बन रहे हैं। ठीक, तो दोस्तों ये न्यूज़ अगर हमारी पसंद आई हो आपको तो प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें, जिससे मेरी यह जानकारी हर बच्चों तक पहुंच सके और हर बच्चों तक जान सके। ठीक, तो thanks, धन्यवाद।